नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत थे। दोसों आप शबी को बता दें कि आने वाले दो दिनों का शमय आप शबी की जुनकाल में बहुत ये बड़े महत्पून बदलाव लेकर आने वाले हैं। ज्ये दोसों एक तरफ जहां आपकी किश्मत थासरी तरब जो दुश्मन आपको परिशान क्या करते थे जो दुश्मन आपके रास्तों पर कांटे खड़ा करते थे दोस्टों यश में उनकी जो बुरी दो दिनों के इंदर गनाओं की पहुती परबल शमाव ने बन रही है कि आपको यताष शमभाव लाप की प्रापति होगी अगर आप इस लापके गोचर में अगरा आप इस लाप के इश्थिति में एक जो कार्य को करने से बच जाएंगे एक दो चित्रों बता दें कि जीवन के शब से बड़े महत्पुन वस्तु को अप्राप्त करने वाले हैं कि आपकी जुनकाल में शाथ बड़े नए शुप समचार आपको दिलाने वाले हैं जे दोसों और युप याशु में आप शबकी जुनकाल में एक याख कुशंकबरी होगी कि आपकी शत्रीप करना शोगा और वी दोस्तों आप कुन कुशंकबडियां मिलने वाली है इन शबी के लिए आपको कुछ म्नेश बातों के अध्यान अदकना होगा तो दोसों वीडियो को बिल्कुल ही मिश्णा करें और शुरू से लिकर अंतर तक जरू देखिएगा उसे पहले दोसों जो भगवान भोलेनात और शनीदेव के शच्चे भक्त हैं दोसों वीडियो को एक प्यारा से लाइट जरू करें और कमेंट बॉक्स में सच्ची मन से जय सन कहते हैं कि बोलने का रह सजानो थोड़ा बोलना बुद्ध्यमिद्धा का लक्षर है शंसार की अनेक उलजरों में शुरुक्चित रहने के लिए अपने जिवाक को वश में रखना थी उत्तम शाधन है मिठा वचन श्रहत के शमान होता है जो आत्मा को प्रशनुरता और श आते हैं हमारी भाषा में अम्रिद भी भरा है और विश भी जो निकालो अम्रिद निकालोगे तो शुकी रहोगे और विश निकालोगे तो दुखी रहोगे मिठा बोलने वाले की संगत के शबी अभिलाशी होते हैं वह जहां जाता है आधर पाता है तो दोस्तों बगवान शार्बात करते कि आने वाली दो दूनों के अंदर गरों की बिदलती चाल आपके घर की महल में पारिव जुन में आपके परतेग चत्र में कौन कौन से बड़ी बदलाव करने वाले हैं दोस्तों यश में जीवन के प्रति आपका शकात्मक दिश्टिकॉन बना रहेगा। आपका रहन शाहन तदा बोलजाल का तरीका जो है शबी लोगों का ध्यान आपके तरफ आकर स्वित करेगा। घर में भी कोई शुब मंगलिक कारी शंपन होने जैसी योजनाय बनेगी। व कैसी भी काम में जल्दबाजी ना करें नकात्मक प्रविड़ती के लोगों से दूरी बना कर रहें। दोस्तों उनके विजश्टे आपके मान शोमान पर आचा सकती है तो इन बातों पर आपको यश में गौर करना चाहिए। और इसको प्राहत दोस्तों में आपके लिज़ रखना आपको दूखी कर रहा है तो दोस्तों फिलाल या श में अपने मार्क पर अकेले चलने के लिए ही मन को त्यार रखें इसको प्रांदों से ये श में आपके लिज़े समय होंगी दोस्तों आपको बदा दें कि दिंचरिया में कुछ और परताशित बदलाओं भी स्तिती भी उत्पन होशकती है इसलिए सयम रखें अपनी छमता से अधिक काम करने से आप बचें ये श में नकासर आपके स्वास पर पढ़ सकता है दोस्तों काम के बीच बीच में अराम भी लेना आपके लिए उचित होगा पुरानी नकार्दों बातों को याद ना करें व आपको बदा दे कि अपने वक्त को बरवाद ना करते हुए अपने लक्षियों को प्राप्त करने की यश्मी आप कोसेज गरते रहें आपको वरसी एक अच्छी सपलता प्राप्त होगी इसको प्रांदों सो यश्मी गरस्तिती पुरुंत अनुकूल है यश्मी अध्यात्म ध्यान रखें कि आलशोबा फिर बहुत अधिक सोच जार करने से ही शमय वर्थ हो सकता है तो दोस्तों इनसे बचें इससे आपके कार्चमता भी प्रवाइद होंगी इसको प्रांदो से यह शमय नई लोगों के शाथ जान पहचान बढ़ाते शमय सदकता रखने की भी आवश शिखना होगा इसको प्रांदो से यह शम में आपके लिए उसे महोंगे दोस्तों आपको बता दें कि बहुत अधिक वहस्ता के बावजूद भी आप अपने प्रवार होगा फिर शमद्यों के लिए शमय निकालेंगे तदा खुश्णमा शावे होतित होगा आपकी कारी कु किसी वी परकार की यात्रा करने से परेज करें कुछ विरोधी आपके लिए विपरित प्रस्तुतियों बना सकती है इसलिए दोस्तों यह शम में किसी पर अधिक विश्वास ना करें था चोकन ना रहें और दोस्तों यह शम में घर के किसी सदस के स्वास को लेकर चिंता भी भी रह सकती है इसको प्रांदों से यह में आपके लिए रहोंगी दोस्तों आपको वदा दें कि आपका अधिक्तर वक्त परिवार की लोग और व्यक्तिकत रिलेस्टेशन्सिप को ठीक करने में ही वहतित हो भानके परण वे रह यह हैं आपको प्राप्त होंगी कि लेकर बात के नश्फात है की दोस्तों यह हो जाएगी घर परinkår से आपके र कर रहने के सुजारूर जईनर। प्रन्तु उसके बारे में उचित जानकारी आवशे ले ले इसको प्रांद से यह में आपके केरियर के लिए जोसे होंगे आपको बता दे कि दोस्तों वह पारिक गतिद्यों में शुधार भी आएगा शिर्प थोड़ी सी सूजबुच से आपको काम लेने की जरुत होगी यह इस्षमें उप्लवदियों वाला समय होगा योजना मत तरीके शेट अपने कारियों का अंजाम दे इसको प्रांदोस्तों आर्थिक जती क्युटी तो आपको यह बहतर होंगी परंदू आपका जो घर का महल में उनमें भी शुधाराएंगी इसको प्रांदोस्तों में आप कोई विभागय जांच चर रही है तो दोस्तों उसका फिरिणाम आपके पक्ष में ही होगा इसलिए इसमें तनाव अपने उपर हाविन होने दें इसको प्रांद दोस्तों यहाश्यों में आपके केरेर के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि कारी चेतर में आपको यश्य में और निर्ले लेने में शायक स्वाइगे इसको अपराम यश्य में आपकी लब-लाइप के लिए खिलाव्य परिवार के लिए और प्रेम शंबने वाली यह तता विवाग के योग भी बन रहें इसको प्राहत 오늘도 से आपके लीजिवाएं पारविक जियोवन के जोए को बदादें कि यश्र में आपके लव लाइफ में बहुत अच्छा श्मंद रहेगा पत्रीपद्द्रे के श्मंद्रों में मदर्ता रहेंगी दोनों एक दुसरे के लिए बात वह सब्सक्राइब को अमयद देंगे प्रन्तु वर्थ के प्रेम श्मंद्रों में अपना होने रहेंगे इसको प्रांदों से यह में आपके लब लाइप के लिए आपको बता दें कि दोस्तों में पारवरिक श्रदुस्यों की बीच उचित ताल मिल भी रहेगा घर के महाल में शकात्मों गुर्जा व्यापत होगी प्रतों विवातर शमनों से दूरियां बना कर रख भी करें इसको प्रांदों से यह में आपके स्वास के लिच्रुश में होंगे दोस्तों आपको बता दें जचकान और आत्मबल की कमी महसुल होगी कुछ अध्यान और मेंट्रेशन पर अवश्वेतित करें यह आपको शकारत में परिणाम देंगे तो दोस्तों जरूरी निपर ध्यान देंगे आपके स्वास के लिए बहतर शावित होंगे वरिश के साथ दोस्तों येश्व में अगर आप शाहधनी को रखेंगे तो स्वास आपका उत्तम र गगी